इसी के साथ चर्चा कर लेते हैं यहाँ से अब सोयाबीन की। देख रहे हैं कि सोयाबीन का जनवरी वायदा चौंसठ सौ चौवन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि सोयाबीन में निचले स्तर से हम देख रहे हैं कि खरीदारी देखने को मिल रही है। सोयाबीन लगातार तीन से चार ट्रेडिंग सेशन से देख रहे हैं, लगभग पूरे पिछले कारोबारी सप्ताह से देख रहे हैं कि निचले स्तर से सोयाबीन की कीमतों में खरीदारी देखने को मिल रही है। इस वक्त भी देख रहे हैं कि सोयाबीन में जो लेवल्स हैं ठीक ठाक हैं, चौंसठ सौ चौवन पर ट्रेड करती नजर आ रही है, चौंसठ सौ पिचहत्तर का ही लगा चुकी है, एक फीसदी की तेजी है। अगर सोयाबीन के बाकी कॉन्ट्रैक्ट्स पर नज़र डालें तो जो हायर दिख रहा है हमें, हाई लेवल दिख रहा है, वो लगभग पैंसठ सौ का ही दिख रहा है। तो यानी कि अभी हाल फिलहाल में सोयाबीन मैक्सिमम पैंसठ सौ तक का लेवल दिखा सकती है। आपको बता दें कि साउथ अमेरिका में जो मौसम है वो सोयाबीन के अनुकूल नहीं बताया जा रहा है, खास करके ब्राज़ील और अर्जेंटीना में। वहाँ पर सूखे के हालात हैं और ब्राज़ील और अर्जेंटीना सो पूरे विश्व में सोयाबीन के मुख्य उत्पादक और निर्यातक देशों में से एक है। अगर वहाँ पे सोयाबीन में, सोयाबीन के उत्पादन में कमी देखने को मिलती है तो उसका असर, तो उसका असर वैश्विक सोयाबीन की उपलब्धता यानी कि वैश्विक सोयाबीन की सप्लाई पर देखने को मिलता है और कीमतों पर भी। अभी हाल फिलहाल में तो वहाँ पे जो मौसम है, जो वहाँ के मौसम विशेषज्ञ हैं उनके अनुसार अभी जो हीट वेव है वो इफेक्ट कर सकती है और ज़्यादा, यानी कि सूखे के हालात और ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। जो फसलें हैं वो थोड़ी झुलस सकती हैं गर्मी की वजह से, जिसकी वजह से जो सोयाबीन का उत्पादन है ब्राज़ील और अर्जेंटीना में वो थोड़ा कम रह सकता है। इसी की वजह से हम देख रहे हैं कि विदेशों के अंदर सोयाबीन की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है, क्योंकि अभी तक पूरी तरह से जो पिक्चर है वो क्लियर नहीं हो पाई है कि एक्चुअल में सोयाबीन का उत्पादन यानी प्रोडक्शन आगे कितना देखने को मिलेगा। दूसरा, जो सोया खली है यानी कि सोयाबीन oil केक, उसकी भी कीमतों में तेज़ी देखने को मिली है। इसी की वजह से सोयाबीन oil केक यानी सोया खली की जो डिमांड है विदेशों में वो ज़्यादा देखने को मिली है थोड़ी। और दूसरा, सोयाबीन में, सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी का असर भी सोया खली की कीमतों पर देखने को मिल रहा है। उसकी वजह से देख रहे हैं कि सोयाबीन विदेशों, सोयाबीन और सोयाबीन खली विदेशों के साथ साथ भारत के बाज़ार में भी तेज़ी देखने को मिल रही है। विदेशों का ही असर है जो हम देख रहे हैं कि सोया खली और सोयाबीन पर भारतीय बाज़ार में देखने को मिल रहा है, क्योंकि भारत अभी पूर्ण रूप से खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर नहीं बना है। कोई सा भी तेल हो, किसी भी उससे बनता हो, पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं है। आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहा है लेकिन आत्मनिर्भर नहीं बना है।
इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि अगर विदेशों में थोड़ी बहुत भी उठापटक होती है खाद्य तेलों में तो उसका असर भारत में भी उठापटक के तौर पर देखने को मिलता है। अगर विदेशों में खाद्य तेलों में बढ़त रहेगी तो उसका असर भारत के तेलों पर, भारत के तेल की कीमतों पर पड़ता नज़र ज़रूर आएगा। अगर मंदी रहेगी तो मंदी देखने को मिलेगी। हाल फिलहाल में देख रहे हैं कि विदेशों में भी सोयाबीन में तेज़ी है, उसी की वजह से भारतीय सोयाबीन की कीमतों में भी तेज़ी देखने को मिल रही है। हालांकि सरकार ने ड्यूटी फ्री आयात कर रखा है तेल पामोलिन वगैरह का, लेकिन विदेशों में अगर तेज़ी है तो उसका असर खाद्य तेलों पर ज़रूर बनता नज़र आता रहेगा, चाहे सरकार ड्यूटी फ्री कर ले या फिर आयात शुल्क घटा दे। दूसरा, मंडियों में सोयाबीन की आवकों में काफ़ी कमी देखने को मिल रही है। फिर से जितनी मांग है उसके थोड़े उससे कम ही देखने को मिल रही है सोयाबीन की सप्लाई मंडियों के अंदर, क्योंकि किसानों को उनकी सोयाबीन की फसल का वाजिब दाम नहीं मिल रहा है। और दूसरा, किसानों को भी पता है कि जब विदेशों में तेज़ी है और भारत आत्मनिर्भर नहीं बना है तो सोयाबीन को होल्ड कर लेना ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसलिए किसानों ने एक बार फिर से सोयाबीन को होल्ड कर लिया है, क्योंकि मंडियों में देख रहे हैं कि सोयाबीन का ज़्यादातर दाम पैंसठ सौ से अड़सठ सौ देखने को मिल रहा है। किसानों को जो उम्मीद थी कि दस हज़ार या उसके ऊपर ज़्यादा नज़र आएगा, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, क्यों वो दाम किसानों को इस बार नहीं मिले हैं और किसान इसी उम्मीद में सोयाबीन को फिर से स्टॉक करके चल रहे हैं। किसानों को उम्मीद है कि आगे जाके सोयाबीन की कीमतों में अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है।
सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।